हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे आपको जो हमारा चैप्टर चल रहा है प्रॉफिट लॉस वाला, यानी कि उसका लाभ हानि का ये आपका दूसरा पार्ट है, ठीक है। इससे पहले कल हमने आपका पहला पार्ट अपलोड किया था, जिसके से नहीं देखा तो वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप पहले देख सकते हो उस पार्ट को, ठीक है। उसके बाद आप इस पार्ट को देखना, जो कि आपके आने वाले एग्जाम रेलवे, UPSI, UPSSSC और साथ में आपका एसएससी, इन सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है आपका कि चीनी का भाव 25% घट गया, अब 480 रुपये में 10 Kg चीनी अधिक मिलती है, तो चीनी का नया और पुराना भाव आपको निकालना है, ये आपसे पूछा है। तो पहला पॉइंट दोस्तों आपको ये पकड़ना है, यहाँ पर 480 रुपये में चीनी मिलती है 10 Kg, तो 1 Kg चीनी कितने मिलेगी आपको, तो वो मिलेगी आपका 480 बटे आपका 10, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। आप देखिए इसका फॉर्मूला याद रखना है आपको। जब आपसे पूछे चीनी का पुराना भाव, तो चीनी का पुराना भाव तो हम इसको कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो बटे में क्या करना है आपको, देखिए जो कीमत है, कितनी कीमत है आपको, 480 रुपये है, ठीक है। तो ये करना है आपको कीमत और बटे में आपको करना है कम या अधिक मात्रा, ठीक है, कम या अधिक मात्रा यानी जो वस्तु है आपकी उसकी, ठीक है। 10 के चीनी अधिक मिलती है तो यहाँ पर, यहाँ पर 10 लिखेंगे नीचे, ठीक है। और गुणा हो जाएगा आपका परसेंट की तेज वृद्धि या कमी, और बटे आपका 100 प्लस माइनस के वृद्धि या आपका कमी। अगर आपकी वृद्धि हो रही तो प्लस लगाना है, कमी हो रही तो आपको माइनस लगाना है, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है जब आपको चीनी का पुराना भाव निकालना हो, ये वाला। अब देखिए यहाँ पे इसको मान रख देंगे तो बराबर क्या हो जाएगा आपका, कीमत कितनी है 480 रुपये, ठीक है। 480 बटे कम अधिक मात्रा की 10 Kg चीनी अधिक मिलती है तो 10 आपको नीचे लिखेंगे। यहाँ आपको सीधा करना है 480 बटे 10 कर देना है, ठीक है, गुणा। अब देखिए 25% चीनी का भाव आपका घट गया, ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे ऊपर 25 और नीचे लिखेंगे बटे में आपका, देखिए घटाया तो 100 माइनस करके लिखेंगे कमी, तो कितना हो गया 75। ये क्यों लिखते हैं, देखिए अगर कम हो तो माइनस लिखते हैं, प्लस हो तो आपको बढ़ा के लिखते हैं 100 से, ठीक है। जो पिछले वीडियो में मैंने आपको सब बताया अच्छे से। तो कितना हो जाएगा नीचे आपको हो जाएगा 75। अब देखिए काट दिए पच्चीस तीन पचहत्तर, एक जीरो कट गया, तीन सौ सोलह बार, यानी कि सोलह रुपये पर के जी आपका चीनी का पुराना भाव निकल के आ गया, ठीक है। और अब निकालना हो आपको नया भाव, तो वो हम कैसे निकालते हैं दोस्तों, इस टाइप का एक क्वेश्चन आपके रेलवे NTPC में पूछा जा रहा है, इसमें आपके एग्जाम चल रहा है उसमें, ठीक है, इसलिए थोड़ा ध्यान देखना इसको। अगर निकालना हो आपको चीनी का नया भाव, नया भाव बराबर ऊपर कीमत या रुपए कह सकते हो उनको, ठीक है, बटे आपका कम या अधिक मात्रा जो भी दे रखा हो आपको, ठीक है, मात्रा गुणा परसेंटेज वृद्धि या कमी। देखिए दोस्तों यहाँ तक आपका बटे में, यहाँ तक आपका दोनों सेम है, चीनी के पुराना भाव में चीनी के नए भाव में, ठीक है, कीमत बटे कम या अधिक मात्रा। लेकिन यहाँ पे क्या करते थे हम, सौ प्लस माइनस वृद्धि या कमी करते थे, लेकिन यहाँ क्या करेंगे हम, केवल नीचे सौ लिखेंगे बस, ठीक है, ये आपको करना है इतना। अब यहाँ पे फॉर्मूला लगा दो, आपका आंसर आ जाएगा, कितना हो जाएगा चार सौ अस्सी बटे दस गुणा कितनी कमी हो रही है पच्चीस परसेंट की, ऊपर पच्चीस और नीचे आपका सौ। पच्चीस काटेंगे चार बार, जीरो जीरो कट गया, चार से अड़तालीस कितने बार, बारह बार, तो बारह रुपये पर के जी आपका चीनी का नया भाव निकल के आ गया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। क्या करना पहले आपको युद्ध मूल्य को इसमें करना है, चार सौ अस्सी बटे दस कर देना है गुणा, पुराना पूछे तो पच्चीस जो घटा हुआ उसको बटे में, उसको सौ में से माइनस लिखेंगे अगर घट गया तो, ठीक है, बढ़ गया तो सौ में प्लस के लिखेंगे। इतना करना चीनी के पुराने भाव में। और निकालना नया भाव में क्या करना है, यहाँ पच्चीस लिखना, नीचे सौ प्लस माइनस नहीं करना, बस बस आपको सौ लिखना नीचे, ठीक है, तो आपका चीनी का नया भाव निकल के आ जाएगा। ये दोनों फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं, याद करने कुछ नहीं है इसमें, बस थोड़ा ध्यान रखना है, आप आराम से सॉल्व कर लोगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि चावल का दाम पच्चीस परसेंट बढ़ गया, जिससे चार सौ रुपये में दस के जी कम चावल मिलता है, तो चावल का नया भाव ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर निकालना है आपको नया भाव, तो फॉर्मूला क्या था, देखो चार सौ बटे दस करेंगे पहले, बटे दस और गुणा में आपका पच्चीस परसेंट बढ़ गया तो ऊपर पच्चीस और नीचे में आपके बटे में सौ, तो काट दीजिए, जीरो जीरो कट गया आपका पच्चीस से चार बार और चार से चालीस दस बार, तो चीनी का नया भाव आपका निकल के आ गया दस रुपये पर के जी, ठीक है, और यही दोस्तों यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक वस्तु बीस परसेंट सस्ती होने पर पाँच सौ रुपये में पाँच के जी अधिक मिलती है, ज्ञात कीजिए वस्तु पहले किस दर से मिलती थी। यानी कि यहाँ पे वस्तु का पुराना भाव पूछा है, पुराना भाव, तो क्या करना है देखिए पाँच सौ बटे पाँच गुणा ये क्या दे रखा है बीस परसेंट दे रखा है, ऊपर बीस नीचे में आपका अगर पूछता नया भाव नीचे सौ लिखते, अब सस्ती हो रही है तो बीस में से आप सौ में से बीस माइनस के लिखेंगे, तो कितना हो गया आपका सौ माइनस बीस यानी कि अस्सी। अब काट दो बीस से चार बार, पाँच से सौ बार और चार से कटेगा आपका पच्चीस बार, तो आपका आंसर आ गया पच्चीस रुपये पर के जी, यानी इसका पुराना भाव आ गया, ठीक है, जो वस्तु उसका पुराना भाव निकल के आपको यहाँ से आ गया है। अगला टाइप देखते हैं दोस्तों, ये आपका एक टाइप हो गया, ठीक है। अब देखते हैं हम अगला टाइप।
दे रखा है यदि किसी वस्तु के मूल्य में 20% की वृद्धि होती है तो उस वस्तु की खपत कितने कम की जाए कि ताकि खर्च उसका बिल्कुल ना बढ़े। तो दोस्तों इसको करने के कई तर-, सारे तरीके हैं आपके। पहला बताता हूँ आपको मेथड वन, ठीक है, कैसे करेंगे देखिए। तो ये इसका आंसर बराबर क्या हो जाएगा आपका, ये जो कितने वैल्यू रखी है आपको 20% है, इसको मान लेते हैं हम आपका ए, तो ए बटे आपका हो जाएगा 100 प्लस के ए गुणा आपका 100। अब देखिए यहाँ वृद्धि हो रही है तो प्लस का नीचे प्लस किया है, अगर यहाँ कमी होती तो नीचे हम आपका माइनस करते, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है बस। तो ए कितना आपका 20 है, तो 20 बटे में 100 प्लस ए 20 कितना हो गया 120 गुणा आपका 100, तो 20 से काटो 6 बार, 100 बटे 6 कितना हो गया आपका, ये आपका निकल के आ गया सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। यही दोस्तों आपका आंसर आ गया। एक तो तरीका आपका ये है, और दूसरा तरीका जो मैं आपको परसेंटेज पढ़ाया था उसमें बताया था फ्रैक्शन मेथड। उसमें क्या होता है देखिए आप रखा बीस परसेंट की वृद्धि, तो इसकी निकालेंगे फ्रैक्शन वैल्यू बीस परसेंट की, वृद्धि होती है प्लस करेंगे, कितनी होती है यानी बीस बटे सौ होता आपका, यानी कि एक बटे पाँच। अब देखो वृद्धि हो रही है, देखो पहले मूल्य आपका पाँच था, तो यहाँ पर निकालेंगे मूल्य का रेशियो, पहले पाँच था तो एक बढ़ के कितना हो गया आपका छः हो गया, ठीक है, तो पाँच नंबर छः हो गया। अब देखिए बात हो रही है खपत की, ठीक है, तो खपत का जो रेशियो होता है वो आपका मूल्य के रेशियो क्या विपरीत होता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, नहीं पता है तो आपको बता दिया जाएगा क्यों होता है। देखो उल्टा इसका जो आपका मूल्य होता है वो खपत के उल्टा रेशियो होता है उसका। कैसे देखिए, जो आपका खर्च होता है तो खर्च बराबर आपका होता है मूल्य गुणा आपका खपत, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हम आप, आप आसानी से इसको निकाल सकते हो कैसे हो गया, ठीक है। तो यहाँ से निकालेंगे आपका खपत का रेशियो, इसका उल्टा कितना हो जाएगा छः अनुपात पाँच हो जाएगा, ये आपका खपत का रेशियो आ गया। अब निकालना हमको खपत में परसेंट कमी। देखिए दोस्तों पहले आपको छः था, पाँच हो कितनी कमी होगी आपकी एक ही कमी हो गई, तो एक जो डिफरेंस है उसको लिखेंगे हम आपको ऊपर एक बटे पहले कितना छः था तो छः गुणा आपका सौ, तो कितना हो गया आपका सोलह सही दो बटे तीन परसेंट आपका आंसर आ गया, ठीक है। जौन सा दोस्तों तरीका आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं करना, मुश्किल से पाँच से छः सेकंड का आपका आंसर निकल जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन है आपका कि यदि चीनी की कीमत दस परसेंट गिर जाती है तो कोई गृहिणी अपनी खपत कितना बढ़ा दे कि उसके खर्च में कोई कमी ना आए। तो कैसे करेंगे फ्रैक्शन मेथड से आपका दस परसेंट बराबर दस बटे सौ यानी कि एक बटे दस, यानी गिर जाती है तो आपका नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो आपका मूल्य कितना हो गया पहले मतलब दस था आपका, फिर कितना हो गया, एक कम हो गया, गिर रहा है यानी नौ हो गया, ठीक है। अब खपत का रेशियो देखिए आप निकालेंगे कितना होता है, उल्टा होता है, नौ अनुपात दस हो जाएगा। देखिए पहले आपका नौ रुपये थे, अब दस हो गया तो एक बढ़ गया आपका, तो ये आपका खपत में वृद्धि निकल जाए, निकाल देंगे यहाँ से, खपत में आपकी परसेंटेज वृद्धि कितनी हो जाएगी आपकी, एक ऊपर बटे में आपका नीचे नौ गुणा आपका सौ, यानी कि आपका ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट आपका आंसर आ गया कि वृद्धि हो रही है, ठीक है। और निकालना आपको फ्रैक्शन मेथड से कैसे निकालें, दूसरे मेथड से कैसे निकालेंगे आप इसको, ऊपर दस है, दस करेंगे, नीचे आपका क्या करेंगे, गिर रहा है तो दस माइनस सौ माइनस के दस कितना होगा, नब्बे हो गया आपका, गुणा आपका सौ, तो काट दो सौ बटे नौ यानी कि ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट। ये आपका हो गया मेथड सेकंड। और जो सा तरीका आपको पसंद आए उस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। कोई भी आपका लंबा तरीका नहीं, दोनों ही आपके शॉर्टकट मेथड हैं। अगला क्वेश्चन पर देखते हैं आपका कि किसी वस्तु पर लगाए जाने वाले कर में 20% की कमी की जाती है एवं उसकी खपत में 15% की वृद्धि होती है, तो आपका राजस्व पर कितना प्रभाव पड़ता है, ये चीज़ आपको निकालनी है। तो दोस्तों यहाँ पे भी देखो दो तरह से निकाल सकते हैं इसको आप, एक फ्रैक्शन वैल्यू से, एक आपका दूसरा मेथड क्या है, जैसे राजस्व पर प्रभाव, राजस्व पर प्रभाव बराबर आपको एक फॉर्मूला याद रखना है कि ए प्लस बी प्लस के ए बी अपॉन हंड्रेड, ठीक है। अगर दोस्तों आपकी वृद्धि हो रही है तो जो मान है आपके ए बी के जैसे वृद्धि, तो वो आपको मान प्लस में लेना है, अब कमी हो रही है तो आपको मान जो लेना है वो माइनस में लेना है। अब देखिए यहाँ पर दे रखा है, इसको मान लेते हैं आपके ए है और ये आपका बी है। देखिए ए में कमी हो रही है तो इसको मानेंगे माइनस के ए, ये माइनस के बीस प्लस के बी वृद्धि हो रही है प्लस के पंद्रह, इतना हो गया, प्लस के ए कितना है माइनस के बीस गुणा आपका पंद्रह और बटे आपका सौ, तो बीस से काटेंगे पाँच बार, पाँच से काटेंगे तीन बार, कितना हो गया ये आपको हो जाएगा माइनस के पाँच और माइनस तीन कितना हो गया आपका माइनस के आठ परसेंट। ये मेरे दोस्तों आपकी माइनस में आ रही है, तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि इसकी जो आपका राजस्व जो आपका आठ परसेंट की उसमें कमी हो रही है, यानी आठ परसेंट का घाटा हो रहा है, या आपका कह सकते हो आठ परसेंट की हानि हो रही है, ठीक है, इतना आप समझ सकते हो। ये तो आपका हो गया पहला मेथड फर्स्ट। अब निकालना दूसरा मेथड, तो क्या निकालेंगे आपका, पहले देखो बीस परसेंट कमी हो रही है तो माइनस के बीस परसेंट की फ्रैक्शन कितनी होगी आपकी एक बटे पाँच, ठीक है। तो देखिए पहले आपका पाँच था तो एक कमी होगी तो कितना हो गया आपका चार हो गया। अब और आगे क्या देखा पंद्रह परसेंट की वृद्धि हो रही है, यानी प्लस के पंद्रह परसेंट कितना होता है फ्रैक्शन वैल्यू इसकी, इसमें सौ से भाग देंगे तो ये आपका आ जाएगा तीन बटे बीस, ठीक है। पहले बीस था, अब तीन बढ़ रहा है, ये प्लस हो रहा है आपका, तो ये आपको हो जाएगा तेईस। अब दोस्तों क्या करना है, इसकी आपस में कर देना मल्टीप्लाई, तो बीस पंजे सौ हो गया, ये आपका तेईस सौ का बानवे हो गया, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ पे निकालने कमी, देखिए पहले सौ था आपका, फिर बानवे हो रहा है, तो कमी हो रही है, साफ दिख रहा है आपको कितनी, आठ की, अंतर आठ का है, तो आपका परसेंटेज परिवर्तन बराबर हो जाएगा आपका कितना, आठ ऊपर लिखेंगे, नीचे आप पहले कितना था आपका सौ था, जो आपकी स्टार्टिंग वैल्यू वो हमको लेनी है, गुणा आपका सौ, तो सौ से सौ कट गया, ये आपका आ गया आठ परसेंट की कमी। यही दोस्तों आपका आंसर है। जो तरीका यहाँ पे आपको सही लगे उससे आप इसको सॉल्व कर सकते हो। और दोस्तों इसका आपको जरूरत पड़ेगी जब आप पढ़ोगे ना मेंसुरेशन, तो वहाँ पर भी आपको एक काम आएगा ये फॉर्मूले, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सातवां क्वेश्चन है कि किसी सिनेमा हॉल में सीटों की संख्या 25% बढ़ा दी जाती है तो टिकट का मूल्य भी 10% बढ़ा दिया जाता है, तो संग्रहित राजस्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए वही मेथड अपनाएंगे, आपका राजस्व पर प्रभाव बराबर हो जाएगा आपका ए प्लस बी प्लस के ए बी अपॉन में आपका हंड्रेड। अब देखिए यहाँ प्लस हो रहा है, ये भी प्लस हो रहा है, तो बी का मान भी प्लस हो रहा है, ए को प्लस हो रहा है, तो यही पे हम ले लेंगे मान आपका, तो पच्चीस प्लस के आपका दस प्लस के पच्चीस गुणा दस बटे आपका सौ, तो पच्चीस से काटेंगे चार बार, चार से काटेंगे दस को ढाई बढ़ जाएगा, तो पच्चीस दस पैंतीस और ढाई कितना हो गया आपका साढ़े सैंतीस, तो यानी कि सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट की आपकी वृद्धि हो रही है। अगर ये वैल्यू प्लस में तो वृद्धि हो रही है, माइनस में आता तो आपकी घाटा हो रहा है। ये तरीका आपका पहला हो गया। आप देखते हैं इसका दूसरा तरीका फ्रैक्शन वैल्यू वाला, कि पहले बढ़ा पच्चीस परसेंट, इसकी वैल्यू कितनी होगी पच्चीस परसेंट की, ये आपको हो जाएगी एक बटे चार, यानी पहले चार था फिर आपका पाँच हो गया, ठीक है। आप देखिए प्लस बढ़ा दस परसेंट बढ़ रहा है आगे कितना, यानी कि एक बटे दस, पहले दस था और अब आपका हो रहा है ग्यारह, तो दस चौक चालीस मल्टीप्लाई करेंगे और ग्यारह पंजे पचपन, तो साफ दिख रहा है आपको वृद्धि हो रही है कितने की, पंद्रह की, पहले चालीस था पचपन हो गया, तो पंद्रह की वृद्धि पंद्रह बटे कितने पे, चालीस पे, और गुणा आपका सौ, इसे काट दो, बीस से दो बार, बीस से पाँच बार, और पचहत्तर बटे दो कितना हो गया सैंतीस पॉइंट पाँच, यानी सैंतीस सही एक बटे दो परसेंट की वृद्धि हो रही है, ठीक है। यही आपका आंसर हो गया, प्लस यानी कि आपकी वृद्धि, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये सब आपको समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में कोई प्रॉब्लम आए तो कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि चाय के एक मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि हो जाने के कारण एक महिला का चाय पर किए जाने वाले खर्च का व्यय दस परसेंट आपका बढ़ जाता है, बताइए उसकी खपत में कितने प्रतिशत की कमी हुई। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
पहले देखिए आपका खर्च है तो बराबर बताया था आपको, खर्च बराबर क्या होता है आपका मूल्य गुणा में आपका खपत, ठीक है। अब देखिए आपका खर्च दे रखा है दस परसेंट और मूल्य दे रखा है आपका कितना, बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है। यहाँ पे आपको खपत निकालना है तो आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का। तो यहाँ पर खर्च बराबर आपको हो जाएगा दस परसेंट है खर्च, तो दस परसेंट बराबर मूल्य कितना, बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है तो बीस परसेंट प्लस का होगा, ठीक है, और माइनस की आपका खपत यानी कि आपका ये आपको निकालनी है, तो इसको मान लेते हैं खपत को एक्स मान लेते हैं, माइनस के एक्स हो गया आपका। अब देखिए फॉर्मूला लगा देंगे आपका, ये खर्च बराबर ये आपका हो गया और प्लस के आपके बीस गुणा आपका माइनस के एक्स अपॉन में आपका हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है, इतना आपका यहाँ से होगा। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या था आपका कि प्रभाव जो दे रखा है वो दे रखा था, लेकिन यहाँ पर उल्टा आपको दे रखा है, तो यहाँ पर ये समझ लो आपको बी की वैल्यू पूछा है यहाँ से, ठीक है, इसका मान देके आपको इतना आपको समझना है। तो सॉल्व कर लेंगे आपका, बीस आपका इधर जाएगा कितना हो जाएगा आपका माइनस के दस बराबर माइनस के एक्स, बीस से काटेंगे पाँच बार, माइनस के एक्स माइनस के आपका एक्स बटे पाँच, तो पाँच माइनस के कितना हो गया आपका माइनस के छः एक्स हो गया बटे पाँच। तो देखिए माइनस से माइनस कट गया आपका, ठीक है, तो ये आपके इधर गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा एक्स बराबर आपका आ जाएगा दस गुणा पाँच बटे में आपका छः, यानी कि दो से काटेंगे तीन बार, ये दो से काटेंगे पाँच बार, पच्चीस बटे तीन आ गया। कह सकते हो आठ सही एक बटे तीन परसेंट की आपकी कमी हो रही है, ठीक है, तो जो खपत है वो आपकी कमी होगी, ये आपका आंसर आ गया यहाँ से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि चीनी के भाव में 20% की वृद्धि हो जाने से कोई गृहिणी अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करे ताकि उसका खर्च केवल आठ परसेंट बढ़े। तो वो जो पहले क्वेश्चन में काम किया इससे पहले में खर्च बराबर आपका होता है मूल्य गुणा आपका खपत, ठीक है, तो मूल्य आपको दे रखा है, खर्च दे रखा है आपका आठ परसेंट बराबर दे रखा है, तो मूल्य आपका बीस दे रखा है और माइनस की खपत निकालनी है आपको, और प्लस के आपके बीस गुणा आपका हो जाएगा एक्स, ये माइनस के एक्स बटे आपका हंड्रेड, ठीक है, खपत को आपका माइनस में लेंगे तो कितना हो गया आपका, बीस से काटेंगे पाँच बार तो आपका आठ बराबर बीस माइनस के एक्स और माइनस के आपका एक्स बटे पाँच। अब ये बीस इधर पहुंच जाएगा, आप कितना हो गया आठ माइनस के बीस बराबर हो जाएगा माइनस के पाँच एक्स माइनस के एक्स बटे आपका पाँच, यानी कि माइनस के छः एक्स बटे आपका पाँच, ये आपका बारह हो जाएगा, माइनस के बारह बराबर माइनस के छः एक्स बटे आपका पाँच, तो माइनस से माइनस कट गया आपका छः से बारह कट गया दो बार, और पाँच गुणा दो करेंगे दस हो जाएगा, ठीक है, एक्स मान आपका आ गया दस परसेंट, यानी कि दस परसेंट की आपकी कमी हो रही है, यही आपका आंसर है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये आपका अगले टाइप का क्वेश्चन आ गया यहाँ से निकल के, ठीक है। थोड़ा ध्यान से देखना इसको कि राम ने एक साइकिल एक हज़ार रुपये में खरीदी और बीस परसेंट का लाभ लेकर उसे श्याम को बेच दिया और श्याम ने दस परसेंट का घाटा सहकर उसे मोहन को बेच दिया। बताइए मोहन ने साइकिल कितने रुपए में खरीदी थी, ये आपको बताना है। देखिए मानते हैं आपका साइकिल खरीदी राम ने, कितने में खरीदी थी आपका एक हज़ार रुपये में, ठीक है, और राम ने बेच दी आपकी श्याम को कितने पे आपका बीस परसेंट के प्रॉफिट पे, यानी प्लस का बीस परसेंट। अब श्याम ने बेच दिया दस परसेंट घाटा सहकर मोहन को, इसने बेच दिया आपका मोहन को दस परसेंट घाटा यानी माइनस के दस परसेंट। तो ये आपका पूछा है कि मोहन ने साइकिल कितने रुपए में खरीदी, तो इसको मान लेते हैं कि मोहन ने साइकिल आपकी एक्स रुपये में खरीदी, ठीक है। तो यानी ये आपका हो गया एक्स हो गया आपका अंतिम मूल्य, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अंतिम मूल्य आपका बराबर एक्स बराबर क्या होगा हमेशा, देखिए एक हज़ार है तो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे आपका देखो बीस परसेंट वृद्धि हो रही है, तो यानी कि बीस परसेंट वृद्धि या कितना हो जाएगा बीस परसेंट, यानी सौ प्लस बीस यानी एक सौ बीस परसेंट निकालेंगे बटे सौ, और गुणा आपका दस परसेंट घाटा हो रहा है तो माइनस दस करेंगे सौ में से तो नब्बे और बटे आपका सौ। इसको सॉल्व कर लेंगे तो आपका एक्स का मान निकल के आ जाएगा। देखिए जीरो जीरो कट गया आपका, जीरो जीरो कट गया, और दो जीरो से आपके दो जीरो कट गया, और बारह नंबर एक सौ आठ और दस कितना हो गया गुणा दस, एक हज़ार अस्सी रुपये। यही दोस्तों आपका आंसर आ गया, ठीक है। दोस्तों आप एक चीज़ समझ रहे हो, जैसे आपका प्लस का बीस परसेंट है यहाँ पे, तो उसको हमने एक सौ बीस क्यों किया, क्योंकि दोस्तों देखो समझते हैं थोड़ा सा इधर, मान लेते हैं कोई वस्तु आपने सौ रुपये में खरीदी, एक सौ बीस में बेच दी, नहीं बीस परसेंट फायदे में बेच दी आपने, ठीक है। तो हमको क्या करना होगा, सौ रुपये का देखो हम निकालना होगा बीस परसेंट, तो सौ का बीस परसेंट निकालेंगे, सौ गुणा बीस बटे सौ कितना हो गया बीस पाँच बार, और ये आपका बीस बार, तो बीस हो गया। अब दोस्तों हमें कितने बेची है पता कैसे चलता है हमको कि ये सौ है, इसको हम बीस इसमें ऐड करते हैं तो आपका एक सौ बीस आता है। तो इससे हम क्या करेंगे, सौ का सीधा ही हम एक सौ बीस परसेंट निकाल देते हैं, तो हम जो मूल्य है वो हमको पता चल जाता है कि एक सौ बीस आ गया, ठीक है। इस तरह से आपको समझना है चीज़ों को। अगला क्वेश्चन है आपका कि ए ने एक वस्तु दस परसेंट लाभ पर बी को बेची, ये आपका ए है, इसने बेची दस परसेंट लाभ पर बी को, और बी ने दस परसेंट हानि बेच दी सी को, माइनस के दस परसेंट सी, ठीक है। तथा सी ने बीस परसेंट लाभ बेचकर डी को बेच दिया लाभ पर, इसने बीस परसेंट लाभ कमा लिया सी ने, सी फायदे में रहा आपका, ठीक है, डी को बेच दिया। और डी ने सामान को आठ हज़ार रुपये में खरीदा, यानी खरीदा इसने आपका आठ हज़ार रुपये में। तो पूछा क्या है कि ए ने उसे कितने रुपये में खरीदा था, यानी इसका मान पूछा ए का, इसको मान लेते हैं हम एक्स। आप देखिए इस क्वेश्चन में क्या है दोस्तों, सेम प्रोसेस अपनाना। देखिए यहाँ पे हमने एक्स लिया था अंतिम मूल्य, यहाँ पे लेना है, देखो ये आपको होता है प्रारंभिक मूल्य। तो देखिए यहाँ पे सेम फॉर्मूला यूज करेंगे हम कि अंतिम मूल्य बराबर बराबर एक्स है तो एक्स का ए का निकालेंगे दस परसेंट, यानी एक सौ दस बटे सौ गुणा ये दस में घाटा हो रहा है, यानी कि नब्बे बटे सौ करेंगे इसका। ये फायदा हो रहा है बीस परसेंट, यानी कि एक सौ बीस बटे सौ करेंगे, ठीक है, इतना आपका हो गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, वहाँ पे आपका एक्स का मान दे रखा था, यानी कि ए का मान दे रखा था वहाँ पे आपका, लेकिन यहाँ पे आपका ए का मान नहीं, नहीं दे रखा, ए का मान आपसे पूछा है, इसको हमने एक्स मान लिया है, ठीक है। जो अंतिम मूल्य है आपका डी, इसका मान दे रखा है कितना, बराबर आठ हज़ार। अब देखिए ये नीचे वाला सौ जाएगा इधर आपका ऊपर पहुंच जाएगा, तो एक्स बराबर तो क्या हो जाएगा आपका आठ हज़ार गुणा आपका सौ गुणा सौ गुणा आपका सौ बटे में, ये सब संख्या नीचे आ जाएंगे आपके एक सौ दस गुणा नब्बे गुणा आपका एक सौ बीस। अब दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ आपको क्या करना है, देखो आप पीछे से आगे आना आपको, तो इसका उल्टा कर देना है, ठीक है, इस चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब दोस्तों इसको सॉल्व करोगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आपका आएगा लगभग सड़सठ चौंतीस पॉइंट समथिंग, ठीक है। इसको सड़सठ चौंतीस मान लो, यानी छः हज़ार सात सौ चौंतीस रुपये, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये दोस्तों आपका अगले टाइप क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका खास करके एसएससी एग्जामों के लिए। यहाँ दे रखा है कि एक दुकानदार अपना सामान बीस परसेंट लाभ पर बेचता है, ठीक है, यानी कि उसके पास पहले सौ रुपये थे किसी दुकानदार के पास, यानी यह हमारा हो गया सी पी वन, ठीक है। उसने बेचा उसको बीस परसेंट लाभ पर, तो कितने बेचा होगा, सौ का बीस परसेंट कितना होता है आपका एक सौ बीस, इतना आपको पता ही होगा, निकालना आना चाहिए, ठीक है। यदि वह सामान को दस परसेंट अधिक पर खरीदता, ये आपका हो गया एस पी वन, यानी दस परसेंट अधिक पर खरीदता, यानी कि प्लस के दस परसेंट, ये सौ में ना खरीद के दस में कितना हो गया आपका दस रुपये, तो कितना हो गया एक सौ दस में। अगर ये सामान खरीदता आपका एक सौ दस रुपये में, यानी सी पी टू कितना हो गया एक सौ दस, और पच्चीस परसेंट आप पर बेचता तो उसे चौदह रुपये का, उसे चौदह रुपये अधिक मिलते, यानी इसको बेचता है पच्चीस परसेंट के प्रॉफिट पे। तो दोस्तों एक सौ दस निकालेंगे पच्चीस परसेंट कैसे निकालते हैं कि एक सौ दस का दस परसेंट कितना होता है आपका ग्यारह, बीस परसेंट कितना होगा ग्यारह दूनी बाईस, और पच्चीस पाँच परसेंट कितना होगा साढ़े पाँच, बाईस पाँच साढ़े सत्ताईस, ठीक है, यानी इसमें प्लस के सत्ताईस पॉइंट पाँच इसमें हम आपका ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, ये आपका हो गया, यानी कि उसने वस्तु बेची एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच रुपये, ये आपका हो गया एस पी टू, ठीक है। लेकिन यहाँ पर चौदह रुपये क्या दे रखा है, ये दोस्तों आपका एस पी वन और एस पी टू का डिफरेंस दे रखा है बराबर चौदह। लेकिन दोस्तों ये डिफरेंस देखिए कितने का है आपका, चौदह डिफरेंस तो नहीं है, ये आप कितना है, इसमें बड़े में छोटा माइनस करेंगे आपका एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच माइनस के एक सौ बीस, कितना आ गया आपका सत्रह पॉइंट पाँच हो गया। लेकिन दोस्तों सत्रह पॉइंट पाँच की वैल्यू दे रखी है आपकी क्वेश्चन में चौदह, यहाँ पर दे रखा है, और पूछा क्या है कि वस्तु का सामान्य क्रय मूल्य है। तो दोस्तों पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था क्रय मूल्य कितना मानते हैं आपका, हमेशा हंड्रेड परसेंट मानते हैं, तो यानी कि सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट की वैल्यू आपकी चौदह है, और यहाँ पर निकालेंगे आपका हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी।
ठीक है, तो निकाल दीजिए आप, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये आपका बराबर हो जाएगा सी पी बराबर यहाँ पे सौ गुणा चौदह और बटे आपके सत्रह पॉइंट पाँच। अब देखिए पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा आपका, दस हो गया। ठीक है, पच्चीस से काटेंगे चार बार, और पच्चीस से काटेंगे सात बार, और सात से काटेंगे दो बार, तो चार दूनी आठ, आठ धाम के अस्सी, यानी कि अस्सी रुपये आपका आंसर आ गया। ठीक है, इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है कि एक व्यापारी अपना सामान तीस परसेंट लाभ पर बेचता है, यानी पहले सौ रुपये बेचा था उसने, लाभ हो रहा तीस परसेंट का, ये आपका सी पी वन हो गया। ठीक है, प्लस का तीस परसेंट कितना हो जाएगा लाभ, यानी कि एक सौ तीस में बेच रहा है, यानी कि एस पी वन। यदि वह बीस परसेंट कम पर सामान खरीदता, जैसे कह रहा है ऐसे हम चलते रहेंगे, ठीक है, बीस परसेंट कम यानी कि माइनस के बीस परसेंट, इस सौ में ना खरीद के आपका बीस कितना हो गया, अस्सी रुपये में खरीदता, तो ये आपका हो गया सी पी टू, और उसे चालीस परसेंट लाभ पर बेचता, यानी प्लस के चालीस। अब देखिए आठ का एक परसेंट होता है अस्सी का, ठीक है, तो कितना हो जाएगा बत्तीस, बत्तीस में ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा आपका एक सौ बारह, यानी एक सौ बारह में उसने बेच दिया, ये आपका हो गया एस पी टू। अब देखिए तो उससे एक सौ चौवालीस रुपये कम मिलते, यानी कि एस पी वन का और एस पी टू का डिफरेंस जो दे रखा है वो आपको एक सौ चौवालीस दे रखा है, यानी तो बड़ा होगा उसमें हम छोटा घटा देंगे। ठीक है, तो ये देखिए अंतर कितने का आपका यहाँ पर अंतर है आपका अठारह का। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन में कह रहा है कि डिफरेंस आपका अठारह का ना होकर एक सौ चौवालीस का है, तो हमको सी पी निकालना, सी पी कितना था आपका सौ रुपये था, तो सौ की वैल्यू हमको निकालनी है यहाँ पे क्या होगी, तो यहाँ पे सी पी बराबर आपका हो जाएगा एक सौ चौवालीस, यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे आपका। ठीक है, इसको मान लेते हैं आपका सी पी हो गए गुणा सौ और बटे में आपका अठारह, और अठारह अट्ठे होते हैं दोस्तों आपके एक सौ चौवालीस, तो आठ गुणा सौ कितना हो जाएगा आपका आठ सौ हो जाएगा, आठ सौ रुपये। और यही दोस्तों आपका आंसर हो गया यहाँ पे। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम। यह है कि राम कोई सामान दस परसेंट लाभ पर बेचता है, यानी कि सीपी आपका सौ रुपये था पहले उसका सी पी वन, और दस परसेंट लाभ पर बेच रहा है यानी कि प्लस के दस परसेंट, तो कितने बेच रहा होगा आपको एक सौ दस पर। ठीक है, ये आपका हो गया एस पी वन। यदि वह दस परसेंट कम में खरीदा होता यानी कि माइनस के दस, कितना हो जाता आपका नब्बे में खरीदा होता उसने, यानी ये आपका हो गया सी पी टू। ठीक है दोस्तों, ये आपको लिखना नहीं है C P one C P two, मैं आपको समझाने के बता रहा हूँ, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचता यानी नब्बे का पच्चीस परसेंट लाभ कितना हो जाएगा आपका नब्बे गुणा एक सौ पच्चीस बटे सौ। ठीक है, तो देखिए नौ एक परसेंट होता है अठारह, दो परसेंट, पच्चीस परसेंट कितना होगा आपका साढ़े बाईस हो गया, ठीक है, यानी प्लस के हम साढ़े बाईस इसमें ऐड कर देंगे नब्बे में, कितना हो जाएगा आपका प्लस के पच्चीस परसेंट हो जाएगा ये, कितना हो गया आपका एक सौ बारह पॉइंट पाँच, ये आपका हो गया एस पी टू। लेकिन क्वेश्चन में आपका एस पी वन और एस पी टू का डिफरेंस दे रखा है कितना, पंद्रह रुपये, ठीक है। देखिए यहाँ पर डिफरेंस कितना आपका देखिए दो पॉइंट पाँच का है, यानी कि आपका दो पॉइंट पाँच की वैल्यू रखी है यहाँ पे पंद्रह रुपये, और निकालनी कितनी है आपको सी पी निकालना है, यानी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आपको निकालनी है। ये सी पी मान लेते हैं हम, देखो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ पे कितना हो जाएगा सी पी बराबर सौ गुणा पंद्रह बटे दो पॉइंट पाँच, ठीक है। देखिए उससे काटेंगे कितने कटेगा आपका पॉइंट, यहाँ पे जीरो बढ़ा लेंगे तो पच्चीस छक्के आपका होता है डेढ़ सौ, तो सौ गुणा छः कितना हो गया आपका छः सौ रुपये हो गया, ठीक है। यही आपका आंसर आ गया। और दोस्तों इस टाइप का हम एक क्वेश्चन और देखते हैं आपका कि कोई व्यक्ति दस परसेंट मुनाफा लेकर एक वस्तु बेचता है, यानी सीपी था सौ रुपये उसका, सीपी वन, मुनाफा ले रहा दस परसेंट, तो कितने बेच रहा है वो आपका एक सौ दस रुपये में बेच रहा है, यानी एस पी वन आपका हो गया, ठीक है। और कह रहा है यदि उसने वस्तु को दस परसेंट कम पर खरीदा होता, यानी माइनस के दस परसेंट यहाँ पे कितना हो जाएगा नब्बे रुपये में खरीदा होता, ये आपका हो गया सी पी टू, एवं तीन रुपये अधिक लेकर बेचा होता, तो यानी कि एस पी वन और आपका एस पी टू का डिफरेंस दे रखा है यहाँ पे आपका तीन, ठीक है, तो उसे पच्चीस परसेंट का मुनाफा होता, तो इसका निकालेंगे पच्चीस परसेंट कितना हो गया, पिछले क्वेश्चन निकाला था हमने एक सौ बारह पॉइंट पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इनका डिफरेंस, ये आपका एस पी टू है, इनका डिफरेंस कितना आपका दो पॉइंट पाँच का है, और दे कितना रखा है क्वेश्चन में आपका तीन का दे रखा है, तो निकाल लेंगे यहाँ से आपके हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, ये आपका सी पी हो गया, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो सी पी बराबर आपको हो जाएगा तीन गुणा सौ बटे दो पॉइंट पाँच, पॉइंट हटाएंगे यहाँ पर जीरो बढ़ाएंगे तो पच्चीस चौका सौ, एक जीरो चालीस, तो सी पी आपका आ गया एक सौ बीस रुपये, ठीक है दोस्तों, यही आपका आंसर हो गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। क्योंकि हमारे चैनल पर दोस्तों आपको डेली वीडियो मिलती है, शाम को छः बजे मिलती है, छः पी एम पर। अभी चल रहा है प्रॉफिट लॉस, ठीक है, जो कि आपका अर्थमेटिक मैथ है उसमें, और आठ बजे वीडियो मिलेगी दोस्तों आपको एडवांस मैथ की, जिसमें आपका ट्रिग्नोमेट्री चल रहा है, ठीक है, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो दोस्तों इसलिए हमारी इन मैथों की वीडियो को मिस मत करना, पूरा वीडियो देखना शुरू से आखिर तक, ठीक है। और अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप व्हाट्सअप कर सकते हो नीचे दिए हुए नंबर पर। अगर आप चाहते हो व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना तो सत्तर बयालीस पैंसठ बयालीस जीरो नौ, ठीक है, इस नंबर पर आप मैसेज करो, आपको व्हाट्सअप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, मैथ के व्हाट्सअप ग्रुप में, ठीक है। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग.